हलो गाइज मैं प्रभ्जुत को वेल्कम टू हेच जे न्यूज हर एक दिन की नई खबरे पाने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ के साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए कि इसकी वज़ा से आप और हम जुड़े रहें और आप तक नई ने खब पहुच पाई नमश्कार जा दोस्तो आज का रासी फल 26 तेमेंबर यानि सौंवार का रासी फल आज इस एक रासी वाले जातक अपनी वाणी पर नियंत्रन रखे जा दोस्तो मैं इस रासी की बात करें तो अपने वाक्य चातूर से कारिय बना लेंगे व्यपार व्यवसाई में यश किर्ती की वृद्धी होगी खेल जगत से जुड़े जातकों के लिए समय श्रेष्ट है यात्रा से लाब संबव है समय पर कारिय करना सिखे जहां दोस्तों वीडियो पूरे लास्य तक जरूर देखे अगर आपकी रासी भी आ जाएगी तो हमें कमेंट करके जरूर बताए रुसब राशी की बात करे तो वर्तमान समय शूब फॉल देने वाला है अपनी वानी पर नियंत्रण रखे बने काम बिगड़ सकते है अपनी सोच को बदले नकी दूसरी को बदलने की कोशिश करे क्रोध पर नियंत्रण रखे इस्ट आराधना सहायक होगी जा दोस एक स्थिती में सुधार होगा पुंजी निवेश्य लाब संभव है राजकारिये से जुड़े जात्यकों के लिए समय मिस्रित फलदाई है अपने अधिकारों का गलत प्रयोग न करे अन्यता नुकसान हो सकता है जा दोस्तों करकराशी की बात करे तो व्यापार विस्तार क की योजना सफल होगी सुष्टर है मस्तर है व्यार्थ चिंता छोड़ दे खाज्य बदा आर्थ से जुड़े जात्यकों के लिए समय अतिस रेष्ट है समय रहते पुंजी निवेश कर दे शत्रु वर्ग शक्रिय होगा जा दोस्तों सिहराशी की बात करे तो आपके पार से सह कर्मी खुश होंगे जिवन में नई उडान भरने का समय आया है इसका लाब ले पारिवरिक जानों से बेट होगी अना ये स्खर्च हो सकता है सामाजिक काड़े क्रमों में भाग ले सकेंगे जा दोस्तों कञ्याराशी की बात करे तो धन कोश में व्रुद्ध्य होगी अपने करियर के प्रती गंभीर निर्णे ले आत्मविश्वाज की कमी के कारण गलत फेसले ले सकते हैं मन में कही दुविदावी चल रही है अज्यात्मिक बल से लाब होगा जा दोस्तों तुलाराशी की बात करे तो लंबई समय से चले आ रहे पारिवारिक विवाद का आज अंतिन दिन है महत्व पूर्णक कारिये निप्टाने में लगे रहेंगे छात्रों के लिए समय महनत करने वाला है ज्यादा घमन से नुक्षान आपको ही है जा दोस्तों र आप कितना सोचते है पर करते कितना है इस पर ज्यान दे जिवन साती का सहयोग मिलेगा भूमी भवन से काम करने में पुंजी लगानी पड़ सकती है जा दोस्तों धनुराशी की बात करे तो क्या करू क्या न करू इसी स्थिती में आप गुजर रहे है शांती से फैसले ले जल्दबाजी में कोई भी कारिया न करे वाहन क्रे करने का मन बना रहा है अपनी सोच को बदले लाब होगा मित्रों से मुलाकात से मन फ्रफुलित करेगी जा दोस्तों मकराशी की बात करे तो आप दूसरों के लिए बुरा न सोचे अपने आहर पर नियंत्रा न रखे पेट सबंदीत रोग संबव है समय कम है काम ज़्यादा मन लगा कर अपने कारिये में लग जाए सफलता मिलेगी मन चाहा जिवन साथी मिलने से मन प्रसन्न होगा कुम्भ राशी की बात करे तो जो करना चाहिए हो करे फालतु समी बरबाद ना करे दूसरों की सीख में अपना नुक्षान कर बेठेंगे शांती से विचार कर कोई नियने ले आजी विका के स्तोत्र में रुद्धी के असार है पुराने निवेश से लाव होगा जा दोस्तों मीन राशी की बात करे तो कारिये की अधिक्ता के कारण जरूरी कारिये पुरे नहीं हो सकेंगे उन्नति के पत पर अग्रेसर होंगे अधिकारी वर्ग के लिए एस समय उत्तम है दान पुरिये से मन को शांती मिलेगी जहां दोस्तों आज 26 नवेंबर यानि समवर का राशी फल ऐसे ही राशी फल के जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजे और बेल बटन को भी दबा दीजे